नमस्कार दोस्तों, shagun mom kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे aam ki chatni. तो ये चटनी मैं देसी स्टाइल में बनाऊंगी। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। बहुत ही चटपटा बनेगा ये। तो मैंने एक आम को इस तरीके से छील लिया है और छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। एकदम एक छोटा साइज़ का मैंने प्याज लिया है, इसे भी मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और मैंने बारह से चौदह लहसुन लिए हैं और लिया है मैंने दो लाल मिर्च, इसे मैंने पानी में भिगोकर इस तरीके से रखा है। आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप चार भी ले सकते हैं, मैंने इसे कम तीखा बनाया है तो ये मैंने दो ही लिया है। मैं ले लूँगी नमक। अब इन सबको मैं एक मिक्सर ग्राइंडर में पेस्ट कर लूँगी। तो मैंने एक मिक्सर ग्राइंडर में ले लिया है। तो अब मिक्सर ग्राइंडर में इसे पीस लेते हैं अच्छे से। तो ये हमारा पेस्ट बन के रेडी है। चलिए इसे सर्व करते हैं। ये बहुत ही चटपटा लगता है, एकदम देसी स्टाइल में मैंने बनाया है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत अच्छा लगता है। इसमें जो प्याज मैंने डाला है उसकी वजह से इसका टेस्ट बहुत इन्हेंस होता है। Thank you for watching.